हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का लाक्षे के डिमी में अगर आप एक न्यू जॉब की तलास में है तो यार आपने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है क्योंकि आपके पास मौका है इस जॉब को 24 फरवड़ी तक पाने का है यार इस जॉब की सबसे रची खासियत यह है दूस्तों कि इस जॉब के लिए न तो आपको कोई एक्जाम देखने को मिलेगा दूस्तों और नहीं आपके लिए कोई एक्जाम फिस देना पड़ेगा दूस्तों मतलब यार नहीं दोस्तो आपको कोई syllabus का जहन जट होगा दोस्तो नहीं कोई time taking यहाँ पर process देखने को मिलेगा यह इस job की पूरी चांद कारी दोस्तो हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं अगर आपने मेरे चैनल पर पहली बात विजिट किया है दोस्तो तो हर दिन एक new job की अपडेट के लिए प्लीस हमारे चैनल को subscribe कर लिएगे जएगा चले दोस्तो वीडियो शूर करते हैं देख लिजे दोस्तो यह वेकेंसी आपको देखने को मिलेगे दोस्तो नेशनल इस्टुटूट आप टूबर क्लोसिस अंडर रैस्परेटर डीसेस में यह वेकेंसी निकल कर आई है दोस्तो देख सकते हैं इंपोर्टेंट डेट की बात करें दोस्तो इसकी इंपोर्टेंट डेट है और exam date की बात करें दोस्तों तो नहीं आपको यहाँ पर कोई exam देखने को मिलेगा फिर सोचिए दोस्तों कि selection किस बेस्पर हो गया तो यार उसका भी detail हम आपको बताने वाले हैं दोस्तों देखिए दोस्तों बात करें जो दोस्तों illegality की यहाँ पर देख सकते हैं अगर आप 12th pass कर चुके हैं दोस्तों वो भी science system से तो यहाँ पर आप data entry operator post के लिए apply कर सकती हो उसके बाद बात करें दोस्तों अगर आपने VST कर रखी है दोस्तों तो यहाँ पर आप project technician के post के लिए apply कर सकती हो यहाँ पर salary की बात करें दोस्तों यहाँ पर 18,000 पर मन तक आपको salary को देखने को मिले की दोस्तों और incentive मिला कर बात करी तो यहाँ पर दोस्तों लगभग 24 सचार तक आपको salary देखने को मिल सकती है पर मन की हिसाब से दोस्तों अधिक जनकारे के लिए दोस्तो आपको डिस्क्रिप्शन में नॉटिफिकेशन का पूरा डीटेल मिल जाएगा next point की बात कर लेते हैं दोस्तो selection process की selection process की बात करें दोस्तो यहाँ पर selection पूरी तरह से based होगा दोस्तो आपके walk-in interview पर दोस्तो आप walk-in interview में आपको क्या क्या ले जाना है दोस्तो उसका detail देख लेजी यहाँ पर document required की बात करें दोस्तो आपको यहाँ पर bio data ले जाना है bio data में क्या क्या रखना है दोस्तो किस प्रकार का आपको bio data बनाना है दोस्तो detail वहाँ पर क्या डाला है इसका डीटेल आपको description box में देखने को मिल जागा दोस्तो notification के अंदर उसके बाद दोस्तो यहाँ पर आपको educational qualification के according दोस्तो अपना पूरा educational certificate ले जाना है उसके बाद experience certificate आगर आपके पास है दोस्तो तो बिलकुल अपना experience certificate ले जाएगा दोस्तो और एक latest का photograph ले जाएगा इसकी भी जुरुरत आपको महाँ पर पढ़ेगी बात करें दोस्तो इंटर्व्यू डेट की यहाँ पर दोस्तो 24 दोस्तो 22 22 को मतलब 24 फरवरी को दोस्तो इसकी इंटर्व्यू आपको देखने को मिलेगी और दोस्तो आपको इंटर्व्यू स्टार्ट हो जाएगा सुबा साधे ग्यारा बज़े से दोस्तो लेकिन reporting time की बात करें दोस्तो इहाँ पर आपको reporting time साधे 9 से साधे 10 बज़े तक है दोस्तो प्लीज इन बातों का ध्यार रखेगा दोस्तो और अधिक जनकारे के लिए प्लीज नोटिफिकेशन का डीटिल पूरा पल दीजेगा बात करें दोस्तो इसके job location की तुई आपको दिलने में देखने को मिलेगा और बात करें दोस्तो complete address की तुई आपको description box में देखने को मिल जाएगा ठीक है दोस्तो थाइंक्यू कैसा लागा मेरे वीडियो प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएगा और हर दिन दोस्तो एक न्यूज जॉप की जनकारे के लिए प्लीज हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लिजेगा और हाँ बेले गन पर बीट कर दीजेगा ताकि आने वाले सभी वो गड़ा उडिस पर आपको लागता मिलता रही चले दोस्तों मिलते है नेक्स वोड़े में ऐसी इंपोर्टीन इंफर्मेशन के साथ